हेलो स्टूडेंट्स, ये हमारा कन्फ्रंटिंग marginalisation, ये पार्ट सेकंड है। पार्ट फर्स्ट हमने ऑलरेडी डिस्कस कर लिया है। class 8 सिक्स। अभी तक हमने पार्ट फर्स्ट में पढ़ा कि centre as well as state government ने स्पेसिफिक स्कीम्स बनाई है for implementing in tribal areas that have high Dalit population. जैसे गवर्नमेंट ने प्रोवाइड किया है फ्री और subsidiary hostels for the students of Dalit and Adivasi. Government had also make reservation policies for them. Now there is protection protecting the laws of Dalits and Adivasis. तो हमारी कंट्री के पास स्पेसिफिक लॉज हैं जो गार्ड करते हैं discrimination and exploitation of marginalise communities. अब हम एक केस स्टडी पढ़ते हैं जहाँ पे हमें पता चलता है कि गवर्नमेंट ने कैसे लॉज वगैरह बनाए हैं। ये केस स्टडी है, एक गांव की कहानी है। ये गांव का नाम है जखमरगढ़। ये गांव, ये इस गांव में पाँच साल के बाद एक बार वहाँ पे मंदिर में पूजा होती है या कोई भी रिचुअल होता है। उसमें क्या होता है, जो आसपास के बीस गांव हैं वो सारे पार्टिसिपेट करते हैं। पाँच दिन का फेस्टिवल होता है ये। यहाँ पे क्या होता है, जो दलित्स होते हैं, फेस्टिवल स्टार्ट सेरेमनी स्टार्टिंग में ही उनको जो वहाँ के प्रीस्ट होते हैं उनके पाँव धोने होते हैं। ये जो ये वाला काम था, ये सारा टास्क जो है वो परफॉर्म करते थे रतनाम की फैमिली। रतनाम के फादर, रतनाम के ग्रैंडफादर, सबने ये टास्क परफॉर्म किया है। लेकिन अब टर्न थी रतनाम की। रतनाम ट्वेंटी इयर्स के थे, वो इंजीनियरिंग कर रहे थे कॉलेज में। उन्होंने इस रिचुअल को परफॉर्म करने में मना कर दिया। उन्होंने कहा मुझे इस पे कोई फेथ नहीं है। इसकी वजह से जो रतनाम के आ, जो कम्युनिटी थी, दलित कम्युनिटी थी, वो भी, उनको भी बहुत गुस्सा आया और हायर क्लास को तो बहुत ज़्यादा गुस्सा आया। उन्होंने कहा कि ये दलित होके अपने काम से ये बोल रहा है, जो इसका काम है ये वो नहीं कर रहा है और ये अपनी बराबरी हायर क्लास से कर रहा है। इससे क्या हो गया, बहुत ज़्यादा एग्रेशन हो गया वहाँ पे। रतनाम ने कहा कि हम दलित हैं लेकिन हमें ये सब काम करने की ज़रूरत नहीं है। तो लोगों ने सारा ब्लेम उसकी एजुकेशन पे डाल दिया कि इसने एजुकेट, इसने थोड़ी सी एजुकेशन ले ली है, ये हमारे बराबर आने लगा है, अब ये अपने आप को आ, समझ रहा है कि ये हायर कास्ट के साथ बैठेगा उठेगा, इसको ये नहीं पता है ये कौन सी कास्ट को बिलोंग करता है, इसका काम क्या है। तो पावरफुल कास्ट ने सोचा कि हम रतनाम को तो एक लेसन सिखाएंगे। उसने ये करने से मना क्यों कर दिया। उसने क्या किया दिया, एक रात को कुछ लोग विलेज में आए, उन्होंने उसके आग को जला, घर को जला दिया, उसके हट को जला दिया। तो जैसे तैसे रतनाम अपनी मदर के साथ वहाँ से भाग गया। उसने next day local police station में अंडर शेड्यूल्ड कास्ट और scheduled tribe prevention of atrocities act में 1989 का जो ये एक्ट है उसके अगेंस्ट अपनी केस को फाइल कर दिया।
तो कोई भी दलित फैमिली रतनाम के सपोर्ट में नहीं आई। उन्होंने कहा अगर हम इसके सपोर्ट में आए तो कल को ये हमारा घर भी जला देंगे। तो ये रिचुअल्स तो फिर जन लोगों को न्यूज़ में पता चल गया, मीडिया आ गई, ये रिचुअल तो बंद हो गया, लेकिन रतनाम और उसकी फैमिली को वहाँ से निकलना पड़ा क्योंकि पावरफुल कास्ट ने उनका वहाँ पे जीना बहुत मुश्किल कर दिया था, जिसकी वजह से रतनाम और उसकी फैमिली को वहाँ से निकलना पड़ा। अब हम आ जाते हैं the schedule caste and the schedule tribe prevention of atrocities act 1989। ये जो एक्ट है ये बताता है, जिसके थ्रू रतनाम ने अपना केस फाइल किया था, अपनी कंप्लेंट दर्ज की थी। ये एक्ट फ्रेम हुआ था 1989 में, जिसमें दलित और बाकी लोगों ने गवर्नमेंट को कहा कि आप सीरियस एक्शन लीजिए क्योंकि हमारे साथ इल ट्रीटमेंट हो रहा है, ह्यूमिलेशन हो रहा है हमारे साथ, हर दिन और हर सेंस में हमारे साथ ऐसा हो रहा है। और 1970 से लेकर 1980 तक ह्यूमिलेशन के साथ साथ बहुत वायलेंट फीचर्स हो रहे थे दलित्स के साथ। बहुत सारे केस, खासकर साउदर्न इंडिया में तो बहुत ज़्यादा उनको ह्यूमिलेशन का सामना करना पड़ता था। तो दलित ने कहा कि हमें भी हमारे जो राइट्स हैं, हमें अपने राइट्स को आ, वो कीजिए ताकि कोई भी हमें इल ट्रीट ना करे, हमें जो ट्रीट मिले इक्वली मिले जैसे बाकी लोगों को मिलता है, हमारी कास्ट पे हमें ना देखा जाए, हमारी एक्सप्लॉयटेशन ना हो। लेकिन पावर कास्ट जो थी उनको ये सब ठीक नहीं लगा। उनने कहा ये दलित्स हैं, हम इनको अपनी कम्युनिटी में या हम उनको अपने जो हमारा स्फीयर है उसमें आने नहीं देंगे। तो उसके बाद क्या हुआ, इसमें बहुत सारा एंगर आ गया। पावरफुल जो सोशल ग्रुप्स था उनको बहुत सारा आ, मतलब गुस्सा हो गए, बहुत सारे वायलेंस होने लगे। ये एक्ट जो है उसमें सिर्फ लॉन्ग लिस्ट है क्राइम की है, जो इनके साथ पेश आए थे दलित के साथ, जो उनके साथ टेरेबल क्राइम्स किए गए, वो सारा एक लॉन्ग लिस्ट है इस एक्ट में। ये एक्ट जो है वो सिर्फ ये नहीं बताता है, इसमें मोड ऑफ ह्यूमिलेशन भी बताता है। ह्यूमिलेशन ना ही उनके लिए फिजिकली भी थी और मेंटली भी थी। मेंटली मॉरली रिप्रेहेंसिव था। रिप्रेहेंसिव का मतलब होता है डिजर्व ब्लेम, स्ट्रॉन्ग क्रिटिसिज्म था। इनको फोर्स किया, force a member of schedule caste और schedule tribe to drink और ईट एनी इनएडिबल सबस्टांस, जो नहीं खा सकते वो उनको खिलाया गया ज़बरदस्ती। उनको उनको कहा गया आप अपने कपड़े निकालिए और परेड कीजिए, और अपनी बॉडी, उनकी बॉडी पे पेंट कर दिया गया, जो बहुत बहुत इल ट्रीटमेंट उनके साथ हुआ। सेकेंड था एक्शन that disposes.
दलित और आदिवासी को जो है वो उनको वो काम कर कहा गया करने के लिए जो मजदूर करते थे, स्लेव्स करते थे, जैसे गुलामों की ज़िंदगी उनको दी जाती थी। उनकी जो अपनी लैंड थी वो भी उनसे ले ली गई, उनको वहाँ पे डेली वेजर्स की तरह काम करने दिया जाता था और उनको कुछ अच्छा मिलता भी नहीं था, उनको बहुत कम खाने को मिलता था या बहुत बहुत मतलब बहुत बुरी हालत थी उन लोगों की। और औरतों के साथ भी बहुत ज़्यादती होने लगी। इस एक्ट बताता था कि वहाँ पे crimes against Dalit tribal womens होने लगा, बहुत सारा उनका असॉल्ट करते थे उनको, उनके लिए डिसऑनर करते थे उनको, तो ये सारा होने लगा। ये इस एक्ट में ये सारी चीज़ें मेंशन की गई है, ये सारे क्राइम्स मेंशन किए गए हैं। एक सबसे बड़ा एक और था जिसका था the scourge of scavenging, manual scavenging. Manual scavenging का मतलब होता है जैसे आ, पहले क्या होता था, जो वॉशरूम्स बनाए जाते थे, लैट्रिन्स वगैरह बनाई जाती थी, इन लोगों को डिपॉइट किया जाता था वहाँ पे उनको साफ़ करने के लिए, वॉशरूम साफ़ करने के लिए, वो लैट्रिन्स उठाना और उनको फिर जाके कहीं पे डाल देना, ये सब इनसे इनके थ्रू होता था। अब इनको क्या था, इनको अपने हेड पे लेके जाना था और उसको वो दूर, मतलब ऐसे ऐसे काम करवाए गए इनसे। इनकी लाइफ को माना जाता था ये जैसे हमारे गुलाम है, गुलामों वाली ज़िंदगी इनसे करवाई जाते थे, काम करवाए जाते थे। इनकी लैंड्स भी इनसे ले ली जाती थी, इन, इनके पास इतना कुछ रिसोर्स नहीं होता था, तो ये सब इनके साथ ये काम होते रहते थे। तो ये जो मैनुअल स्कैवेंजिंग का काम था, ये इन लोगों को अगर कोई ये पढ़े लिखे भी कितने हो जाते थे, कितना एजुकेट भी हो जाते, लेकिन फिर भी इनको उस छोटी नज़र से देखा जाता था। जो हायर कास्ट थी वो हमेशा इनको छोटी नज़र से देखती थी, इनके साथ अच्छा ट्रीटमेंट नहीं होता था, इनको अपने सर्कल में आने नहीं दिया जाता था। जहाँ से हायर क्लास पानी लेती थी वहाँ उस टैप से इनको पानी लेने नहीं दिया जाता था। जहाँ पे हायर क्लास चलती थी उस रोड से इनको चला नहीं जाने दिया जाता था, इनके लिए अलग था। इन्होंने अपना सोसाइटी इनकी हायर क्लास की अलग थी, इनकी दलित की सोसाइटी अलग थी। अब जो ये मास स्कैवेंजिंग था, ये पर्सन जो थे वो उनको उठाना पड़ता था सर पे, ये इनको ठीक नहीं लगता था। और ये जो काम था ये खासकर दलित औरतें और यंग गर्ल्स करती थी, इनको बोला जाता था ये काम करने के लिए। आंध्र प्रदेश बेस्ड सफाई कर्मचारी आंदोलन आंदोलन एक ऑर्गेनाइजेशन थी जो वर्क करती थी इनके साथ। तो उसमें कम से कम एक लाख पीपल था जो दलित कम्युनिटी को बिलोंग करता था, जो हर दिन काम करता था। और कुछ थे जो 26 लाख जो थे वो प्राइवेट कम्युनिटीज़ में वर्क करते थे। तो इनको सिर्फ दो सौ रुपया अर्बन म्यूनसिपैलिटी इनको सिर्फ दो सौ रुपया पर डे देती थी और जो प्राइवेटली काम करते थे उनको बहुत उससे भी ज़्यादा काम मिलता था। और इसकी वजह से इनको बहुत सारे हेल्थ इश्यूज होने लगे, क्योंकि ये कॉन्स्टेंट इसके एक्सपोज में थे इन्फेक्शन के, उसकी वजह से इनकी आइज़ में, इनकी स्किन में, इनकी रेस्पिरेटरी गैस्ट्रो इंटेस्टाइन्स में भी प्रॉब्लम होने लगी। द प्रैक्टिस ऑफ अनटचेबिलिटी जो है वो इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन ने तो एबॉलिश कर ही दिया था, लेकिन मास स्कैवेंजिंग अभी भी बहुत सारे कंट्रीज़ के पार्ट्स में होने लगी, आंध्र प्रदेश में, गुजरात में, तमिलनाडु में, क्योंकि इनको अनटचेबल मान, इनको कोई छूता भी नहीं था, इनको कोई हाथ भी नहीं लगाता था, क्योंकि ये कहते थे ये अनटचेबल है, ये ऐसे गंदे काम, इनको ये गंदा काम करते हैं तो इनको अनटचेबल है। और ये काम स्पेसिफिक यही लोग करते थे और कोई हायर क्लास का ये काम नहीं करता था। इनको पब्लिक वाटर फैसिलिटीज़ नहीं मिलती थी, इनको गाँव से दूर रखा गया था, इनको टेंपल वगैरह वर्शिप में जाने की इजाज़त नहीं थी। 1993 में गवर्नमेंट ने पास किया employment of manual scavengers and construction of dry latrine. Government ने कहा कि जो कंस्ट्रक्ट आप कर रहे हो ड्राई लैट्रिन, इसको प्रोहिबिट कीजिए, इस एक्ट के थ्रू इसको प्रोहिबिट कीजिए, ये लोग खुद नहीं उठाएँगे, ये लोग ये सब ये काम नहीं करेंगे। दो हज़ार, टू थाउजेंड एंड थ्री में सफाई जो कर्मचारी आंदोलन हुआ उसमें थर्टीन अदर ऑर्गेनाइजेशन मिल गई, कम से कम सेवन स्कैवेंजर्स ने पीएलआई फा-, फाइल किया सुप्रीम कोर्ट ने। उसमें बताया गया कि ये जो काम है ये हमसे नहीं हो रहा है, खासकर जो रेलवेज़ का वो है साफ़ करना, वो हम अब नहीं करेंगे, ये आप इसमें हमारे फंडामेंटल जो राइट्स है उसको एनफोर्स कीजिए। तो गवर्नमेंट ने इस पे फिर प्रोबेशन, प्रोहिबिशन ऑफ एम्प्लॉयमेंट लगा दिया गया एंड their rehabilitation, और इनको रिहेबिलिट भी करिए, इनको कहीं और काम दीजिए, ये नहीं कि ये नहीं करेंगे अब ये इनको निकाल दीजिए, इनको रिहेबिलिट भी कर दीजिए। और ये फोर्स आया सिक्सटीन दिसंबर 2013 में। उसके बाद फिर हमारे पास आया Adivasi demands and the 1989 act. ये जो एक्ट हुआ 1989 का, ये अदर रीजन से हुआ। Adivasi activities refers to the denied their right to occupy land that are traditionally theirs. As you read in the previous chapter, Adivasis are often unwilling to move from their lands and forcibly displaced. Adivasis को क्या था, उनको अपनी लैंड से निकाल दिया गया, उनको उनकी लैंड्स को फोर्सफुली कब्जा कर दिया गया। एक्टिविटीज जो थे उनको, उनको बोला गया कि नहीं ये आपकी लैंड नहीं है, आप जो है वो आप, अ, डेली वेजर्स बनिए। तो इसके लिए भी, अ, आदिवासीज ने डिमांड किया कि नहीं, जो आदिवासीज थे 1989, उन्होंने कहा जो हमारी लैंड हमें वापस दे दीजिए। आदिवासी जैसे एक इसमें आप पैम्पलेट में देख भी रहे, आदिवासी है तो जंगल है, आदिवासी तभी हैं जब जंगल है। जंगल है तो आदिवासी है। अगर जंगल होगा तभी हम वहाँ पे जो आदिवासी वहाँ के जो आ, लोग रहने वाले हैं उस जंगल के वो तभी है जब जंगल है। और आदिवासी है तो जंगल है और जंगल है तो वो लोग हैं। अगर वो नहीं होंगे तो उनको नहीं मिलेगा। तो एक्टिविटीज़ ने कहा कि हमें अपनी लैंड वापस दे दीजिए, जो अगर ये हमारा जंगल है तो ये हमें दे दीजिए, ये हम इस पे काम करेंगे, कोई और नहीं करेगा। सी के जानू एंड आदिवासी एक्टिविटीज़ ने पॉइंट किया, उसने कहा कॉन्स्टिट्यूशन राइट्स में कि हमारे साथ गलत हो रहा है, बहुत सारी स्टेट्स ऑफ़ इंडिया के साथ कि जो अलाउ कर रही है नॉन ट्राइबल जो एनक्रोच कर रही है, यहाँ पे टिम्बर मर्चेंट्स है, पेपर मशीन्स है, वो एक्सप्लॉइट कर रही है ट्राइबल लैंड्स को, उनको फोर्सफुली वहाँ से निकाला जाए और जो ये लैंड है उसे रिजर्व कर दिया जाए, फॉरेस्ट को रिजर्व कर दिया जाए और उसको सेंचुरीज वहाँ पे बनाई जाए ताकि वहाँ के लोग भी हैप्पीली रह पाए, उनके साथ गलत व्यवहार ना हो। तो फाइनली ये सब उनकी बात जो है वो मान ली गई, उनको कंपनसेशन दिया गया जो वहाँ पे रह रहे हैं। अगर आप उनकी लैंड रह रहे हो तो उनको कंपनसेशन दीजिए। अगर आप वहाँ पे टिम्बर का काम कर रहे हो, फॉरेस्ट में मेन से मेन कौन से काम होते हैं, पेपर मशीन्स होती है, पेपर मिल्स होते हैं, टिम्बर मर्चेंट्स होते हैं, ये एनक्रोच करते हैं, फॉरेस्ट काट के लेते हैं। तो इसने कहा ये ऐसा नहीं होगा, अगर कोई कर रहा है तो उसे कंपनसेट दीजिए, इन लोगों को रिहैबिट कीजिए वहाँ पे, इन लोगों का है, इन लोगों को करने दीजिए। Scheduled Tribes and the other traditional forest dwellers Recognition of Forest Law Act 2016 में आया। इस एक्ट ने कहा, this act recognise forest dwellers right to homestead cultivation and grazing land and non-timber forest produce. This uh, act also point out the right of forest dwellers including conservation of the forest and biodiversity. मतलब आप इसको कंजर्व कर लीजिए। अब कंक्लूजन, हमें लास्ट में क्या, हम इस चैप्टर्स में हमें क्या मिलता है, इस चैप्टर में हमें ये सीखने को मिलता है, people have had to constant work on or to make efforts to translate these into principles that guide the actions of their fellow citizenship or even their leaders. The desire for equality, dignity and respect is not new. It has existed in different forms throughout our history, as you have seen in this chapter. Similarly, even in a democratic society, similar process of struggle, writing and uh, forming uh, organization continues to need to continue. हमें चाहिए हमारी कंट्री में अगर हमें सारे वो दिए गए हैं, हर हर एक इंसान जो है इक्वली ट्रीट किया जाना चाहिए, सबके साथ अच्छा बिहेव होना चाहिए, सब अपने फंडामेंटल्स राइट जो है वो अच्छे से एंजॉय करने चाहिए। ये सारा हमें इस चैप्टर से पता चलता है, हमें किसी के साथ भेदभाव नहीं करना है। अब कुछ क्वेश्चंस हैं जो रिवीजन के लिए मैंने आपको दिए हुए हैं, ये क्वेश्चंस आप देख लीजिएगा और ट्राई कीजिएगा इनको अपने वर्ड्स में लिखने का। Why did the government pass the Scheduled Caste and Scheduled Tribe Act 1989? What crime has been Dealt with by the SC and ST Prevention, uh, Prevention of Atrocities Act. What is manual scavenging? Describe various effort, efforts made by the government to eradicate manual scavenging. What is Scheduled Tribe and other traditional forest dwellers Recognition of Forest Right Act about? So student, this is all about this chapter. Thank you.